आगे बढ़ते हैं मुरादबाद से अगली खबर नर्स से दुशकर्म के मामले को लेकर आक्शन लिया गया है आरोपी डॉक्टर के तीन मदर से सील किये गए हैं आरोपी डॉक्टर का पेता चलाता था मदर साथ दो मदर से सरकारी जमीन पर बने हुए हैं हॉस्पिटल के डॉक्टर पर नर्स से दुशकर्म का आरोप लगा है हॉस्पिटल में बंदक बना कर रेप का आरोप लगा है आरोपी समेथ तीन लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है पुलिस तो बड़ी जानकारी इस वक्त आपको दे रखे हैं जहापक बड़ा एक्शन हुआ है दुशकर्म के मामले को लेकर आरोपी डॉक्टर पहले ही गिरफ्तार हो चुका है और नर्स से दुशकर्म के मामले में ये एक्शन लिया गया है तो आरोपी डॉक्टर का पिता मदर्सा चलाता था तीन आरोपियों को गिरफ्तार भी किया जा चुका है और आपको बता दें कि हॉस्पिटल में नर्स से दुशकर्म का आरोप लगा है विशाल सक्सेना वार्साथ पोनाइन पर जूर गया है जादा जानकारी के साथ अपडेट के साथ विशाल अभी क्या लेटेस्ट अपडेट इस मामले में देखिए बिलकुल आपको बता दू कि मरवाद पुलिस ने बड़ी कारवाई की है जिस तरह 17 तारिक की घड़ना एगी जिसमें एक डॉक्टर जो था उसने अपनी हॉस्पिटेल में काम करने वाली नर्स के साथ जो था दुशकर्म करने के बाद जब पीडिता के परिजनों शिकायत की उसके बाद उसके आरोपी डॉक्टर को और एक महिला और एक बाड़वाई को उसके ग्रफ्तार किया गया था जिसके बाद पुलिस ने बड़ी कार्यवाओी किए नियाने कि पुलिस नोड़ी बड़ी कोड़ी किलिए ठीक है बहुत शुक्रिया विशाल आपका तमाम जानकारी के लिए बड़ी जहाजी में प्रिशासन अवैद कबजे को बुल्डोजर चलाकर जमिदोज कर दिया गया है मौरानी पोर नगरपालिका की टीम ने पुलिस फोर्स की मदद से गरोठा चाराहे पर रोड के किनारे कबजा कर बढ़ाई गई दो डर्जन गुमट्यों के साथ दो मिठाई की दुकालों को बुल्डोजर चलाकर धुस किया बताया जा रहा है कि नगरपालिका ने अवैद कबजा हटाने के लिए कई बार नोटिस जारी किया था इसके बाद भी जमीन से अवैद कबजा नहीं हटा तो बुल्डोजर अक्शन लिया है शौजापूर पुलिस ने जान लेवा हमला करने के आरोपी तीन शातर बदमाशों को गिरफतार कर लिया है इनके पास सितमंचा, कार्तूस, लोही की रॉल और बुलेरो बरामत की गई है बताया जा रहा है कि 23 अगस्त को एक लड़का जब बुलेरो से जा रहा था तो इरतीनों बदमाशों ने पीछा करते हुए गाडी में टकर मार दी थी सोनभदर के मारकुंडी घाटी में पहार धहने से आवागमन बातित हो गया है पहार धहने से वारनसी, शक्तिनगर, में रोड पूरी तरह से बातित हो गया है गारियों का गुजरना बंद हो गया है बताया जा रहा है कि रुख्मक कर बारिश के चलते पहार ढ़ा है टोल प्लाजा कर्मी मलबे हटाने की कोशिश कर रहे हैं चोपन थानक्षित्र के मारकुंडी घाटी की इखटना बताई गया नौईडा में इंकाउंटर में दो बदमाशों के पैड में गोली लगी है जिसके बाद पुलिस ने मौके से दोनों को गिरफतार कर लिया है गाल बदमाशों को इलाज के लिए उस्पिटल में भरती करा आगया एक बदमाश मौके से फरार हो गया पुलिस उसकी तलाश में जुटी हुई है पुलिस के मुताबिक इस गिरों के सदस्य घरों में लूट पाट किया करते थे पकड़े गए बदमाशों ने कुछ दिन पहले मुहियापूर गाउ में लूट की वारदात को अंजाम दिया था पुलिस ने इनके कबजे से लूट के एक लाख बारहजार रुपए नकदी एक पिस्टोल और तीम तमंचे भरामत किये हैं सेक्टर 142 थाना पुलिस इलाके में ये एंकाउंटर हुआ है की गई जिसमें दो बदमासों दीपक और कनोच के पैर में बुरी लगी जिने उप्चार है नजदी की हॉस्पिटर बेजा लिया नौइडा में छेडखानी और रेप की कोशिश के आरूपी को पुलिस ने एंकाउंटर में गिरफतार किया है और ड्राइवर पर महिला सीपाही को महिला सवारी को और उसके सथ चेदा ऑना में जिसके पास से पुलिस ने तमंचा और कार्तूस भी बरावब्त कर लिया है अरूपपी पर पहले भी साथ मामली दरच्शेंटाना फैसट्रू इलाके का यह मामला है तो महिला के साथ दुशकर्म की कोशिश का आरोप है बिजनौर से अगली खबर पडोसी ने महिला को मारी गोली गोली लगने से महिला घायल हो गई है मामुली सी बात को लेकर कहा सुनी हुई आरोपी गोली मार कर फरार हो गया थानास्ति ओहारा आक्षेत्र के गाउं लंबा खेडा का यह मामला बताया गया बिजनौर से यह खबर जहाँ पर पडोसी ने महिला को गोली मारी है